नमस्कार दोस्तों मेरा नम आमूल है और आप देख रहे हैं आस कमूल दोस्तों मेरे चानल पे आप सभी का सौगत है आज का हमारा टॉपिक है हम औरी फिल्म में मोबाल से ओर्डर कैसे डालेंगे तो चलिए बिना देरी किये शुरू करते हैं तो चलिए हम हमारे मोबाल की स्क्रीन पे आ चुके हैं तो सबसे पछला हमें क्रोम ब्रावजर ओपन करना है और Google में सर्च करना है Oriflame जैसे हम Oriflame सर्च करेंगे तो स्टार्टिंग में ही Oriflame का वेबसाइट नजर आ रहा है यहाँ पे अब हमें क्लिक करना है अब एक नया पेज ओपन हुआ है राइट साइट में जो साइणिंग का सिम्बॉल नजर आ रहा है यहाँ पे अब हमें क्लिक करना है अब हमें कंसर्टर नंबर और पास्वर्ट पूछा जा रहा है तो चलिए हम फटा-फट कंसर्टर नंबर और पास्वर्ट डाल देते हैं अब हम औरिफलेम में साइनिंग हो चुके हैं अब हमें राइट साइट में जो साइनिंग का सिम्बॉल यहाँ पे नजर आ रहा है जहाँ पे मैंने मेरा प्रोफाइल पिच्छर सेट किया यहाँ पे अब हमें क्लिक करना है अब एक नया डैश्बर ओपन हो चुका है और थर्ड नमबर पे जो option नजर आ रहा है, place your order, यहाँ पे आप हमें click करना है, अब एक नया page open हो चुका है, उपर shopping bag, 2 number, 3 number, 4 number, 5 number, ऐसे pages दिखाई दे रहे हैं, shopping bag के नीचे ही quick order, यहाँ पे आप हमें जो भी product चाहिए, उनके code यहाँ पे हमें डालने होते हैं, तो चाहिए, मैं example के लिए एक product आपको डाल के दिखा देता हूँ, अब मैंने product का code डाल दिया है, और right side में यहाँ पे हमें quantity select करना है, अगर आपको एक चाहिए, तो एक select कीजिए, दो चाहिए, तो दो select कीजिए, और उसके बाद add पे click करना है, जैसे हम add पे click करेंगे, तो हमारा जो product है, milk and honey के body cream, यह हमारी shopping back में add हो चुके है, यहाँ पे आपको उसकी image नज़र आ रही है, product का code नज़र आ रहा है, quantity, और product की MRP, 543, और उसके business point, 11, यह नज़र आ रहा है, तो जितने भी आपके product है, यहाँ पे आपको step by step करके, सारे product यहाँ पे डालने होते हैं, उसके बाद, यहाँ से भी आप product के quantity कम कर सकते हैं, यहाँ पे plus पे अगर click करोगे तो 2 हो जाएंगे, minus करोगे तो कम हो जाएंगे, उसके बाद हमें नीचे आना है, जैसे ही नीचे आते हैं, तो यहाँ पे add to your order at a cost, यहाँ पे नीचे देखिए, 1, 1, 0 में next month के 5 catalog का bunch आपको add हो रहा है, अगर आपको यह bunch नहीं चाहिए, तो easily आप यहाँ से delete का option नजर आ रहा है, यहाँ से आप delete कर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना है, अगर आपको business अच्छा करना है, तो जितने जादा catalog होंगे, उतना आपको जादा फाइदा होगा, अग फिर भी आपको नहीं catalog चाहिए, तो यहाँ से आप easily आप delete कर सकते हो, तो चले हम delete करके आपको दिखा देते हैं, तो shopping bag का जो page है, अब हमारा complete हो चुका है, अब हमें next page पे जाना है, जैसे हम next page पे जाते हैं, तो यहाँ पे जो भी नए members होते हैं, उनके welcome program, या फिर किसी न business class अच्यों किया है, तो यहाँ पे gifts नजर हमें आते होगे, तो यहाँ पे हम अपने gifts, अपने shopping bag में add कर सकते हैं, तो इसके लिए मैं एक अलग से video बनाऊंगा, जहाँ पे welcome program क्या होता है, कैसे add करना है, business class क्या होता है, कैसे add करना है, वो आपको मैं separately video बनाऊगा, उसके न blog के अलावा online offers होते हैं, जो हमें यहाँ पे नजर आते हैं, तो यहाँ से भी आप कोई भी product आपके shopping bag में आप add कर सकते हो, easily, ठीके, तो इसके बाद जो third number page है, यहाँ पे आप हमें click करना है, यहाँ पे delivery options है, अगर आपको brand से pick up करना है, तो आप यहाँ पे click कर सकते हो, click कर सकते हो, तो मुझे यह product home delivery चाहिए, तो चलिए हम home delivery पे click करते हैं, जैसे हम click करेंगे, तो यहाँ पे नीचे दो option नजर आ रहे हैं, delivery by courier with prepared, और उसके नीचे ही delivery by courier with pay on delivery, यह दो option नजर आ रहे हैं, अगर आप उपर वाला option न सेलेक करते हो, delivery by courier with prepared, तो आपको card payment करना होगा, अगर आपको card payment नहीं करना है, आपको cash on delivery चाहिए, तो नीचे जो option नजर आ रहा है, delivery by courier with pay on delivery, यहाँ पे आवे हमें click करना है, फिर उसके बाद नीचे हमें continue पे click करना है, उसके बाद हमें continue पे click करना है, अब यहाँ पे हमें option नजर आ र हमारा COD, RDC West से हमारा पारसल आ रहा है, हमारा नाम, हमारा एड्रेस, उसके नीचे में payment option है, pay on delivery, उसके नीचे summary है कि कितने order हुआ है, shipping fees, handling fees, अगर आपका 2000 के नीचे order होता है, तो हमें ये fees add होती है, shipping fees है, handling fees, 100 उपीस add होता है, अगर आपका 2000 के उपर order हो रहेगा, तो आपको ये fees add नहीं होगी, यहाँ पे आपको 0 दिखाई देगा, तो चिली, इसके बाद हमें, finally, हमें place order पे click करना है, जैसे हम place order पे click करेंगे, तो आपका order पंच हो जाएगा, और 2 या तीन दिन के अंदर आपको ये parcel घर पे मिल जाएगा, दोस्तों वीडियो अच्छा लगा, तो like कीजे, share कीजे, मेरे चैनल को subscribe जरूर कीजे, ताकि मैं जब भी कोई ना है वीडियो अपलोड करूँगा, सबसे पहला notification आपको मिल जाएगा,